बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम बेसिक कॉन्सेप्ट की वीडियो में डेफिनेशन ऑफ इनकम पढ़ चुके हैं और charging section, section number 4 tax on taxable income देख चुके हैं। वहाँ हमने लॉ को पढ़ते हुए अंडरस्टैंड करने की कोशिश की थी। आज हम सेक्शन नंबर 4 को ही एक डिफरेंट अंदाज से पढ़ेंगे। यहाँ हमने कुछ एग्जाम्पल्स बना दी हैं ताकि सेक्शन नंबर 4 को समझना आसान हो। तो सेक्शन नंबर 4 बेसिकली और कुछ और सेक्शंस भी हैं सेक्शन नंबर 4 के साथ, जिनको मिलाकर हम ये देखते हैं कि ऑर्डिनेंस में ओवरऑल क्या स्कीम है income tax को इम्पोज करने की इनकम पे। तो ओवरऑल चार Tax Regimes, या आप मैथ अच्छा रिजीम्स कह लें, मेथड कह लें, स्कीम्स कह लें, तरीक़ाकार कह लें, टैक्स इनकम के ऊपर टैक्स लगाने लगाने के क्या तरीक़ेकार हो सकते हैं जो ऑर्डिनेंस ने बताए हैं। तो ये चार तरीक़ेकार हमने ऑर्डिनेंस में हम देखते हैं वर्कआउट होते हैं। तो आज के हमारे सेशन में हम इन चार रिजीम्स को डिस्कस करेंगे, normal tax regime, minimum tax regime और final tax regime और सेपरेट Tax Regime. तो इनको छोटी-छोटी इलस्ट्रेशंस भी बना दी हैं जहाँ ज़रूरत थी, ताकि बहुत आसानी से हम section 4 को, Tax Regimes के कॉन्सेप्ट को, टैक्सेबिलिटी के कॉन्सेप्ट को, पाकिस्तान में Income Tax Ordinance के तहत जो टैक्सेशन है, और जब हम कहें कि NTR या कहीं आप केस लॉ में देखें, किताब में पढ़ें या कोई सीनियर बात कर रहा हो कि जी ये NTR की इनकम है या fbr की इनकम है, तो हमें कॉन्सेप्ट पता हो कि इसका मतलब क्या है। अगर हमें इन चार Tax Regimes की कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग होगी तो आप रिटर्न आसानी से भर सकते हैं, आप मैनुअल वर्किंग्स कर सकते हैं, आप आ, किसी नोटिस में आई गई क्यूरीज के जवाब दे सकते हैं अगर आपको इनका कॉन्सेप्ट हो। तो ये बिल्कुल बेसिक कॉन्सेप्ट है। और section number 4, section 168, 169, section 8, section 37 A, तो बहुत सारे जो चंद, बहुत सारे तो नहीं, चंद सेक्शंस हैं जहाँ से ये Tax Regimes वर्कआउट हो जाती हैं। तो आइए हम एक एक करके इन तमाम Tax Regimes को देख लेते हैं। सबसे पहले हम Normal Tax Regime को देखते हैं। Income Tax Ordinance में Normal Tax Regime की बात कहाँ की गई है, ये देखिए मैंने यहाँ लिखा है section number 4 sub section 1 and 2 and 3। अच्छा, ये कैसे वर्कआउट, इस, इस इसका मतलब क्या है, होता क्या है? Under normal tax regime certain rate of taxation on net income, यानी income minus expenses, so net income basis पे applied to tax payer. Tax is applied to taxable income as per first schedule of Income Tax Ordinance, which shall be reduced by amount of tax credit. बहुत आसान, इसका मतलब ये है आप अपना प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाइए, सेल्स लीजिए, कॉस्ट ऑफ सेल्स लेस कर दीजिए, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस माइनस कर दीजिए, जो भी प्रॉफिट आए उसमें से फिर आप डिडक्टिबल अलाउंस माइनस कर दें, फॉर एग्जांपल ज़कात है, और प्रायर ईयर लॉसेज आप माइनस कर दें जो कि Income Tax Ordinance अलाउ करता है। तो जो अमाउंट आपके पास अब नेट इनकम बचेगी उस पे आप एप्लीकेबल रेट लगा दें। तो इन अदर वर्ड्स, बहुत आसान समझने के लिए, आप जब प्रॉफिट एंड लॉस बनाते हैं अपना, उसमें जो नेट प्रॉफिट आता है उस पे आपको टैक्स अदा करना है। तो income minus expenses, net income basis taxation को NTR कहते हैं, Normal Tax Regime कहते हैं। अच्छा, इसकी हम, अच्छा ये जो लिखा है कि अप्लाइड टू टैक्स पेयर, यानी taxes applied to tax payer का क्या मतलब है? फर्स्ट शेड्यूल में पार्ट वन डिवीजन वन में टेबल वन और टेबल टू है जो इंडिविजुअल और एओपी के लिए टैक्स है, के लिए इस्तेमाल होता है, और डिवीजन टू में कंपनीज के लिए टैक्स रेट्स दिए हैं। तो इन रेट्स को हम नॉर्मल रेट्स कहते हैं। अच्छा, इसको समझने के लिए एग्जाम्पल से देखिए, आसानी से समझ आ जाएगा। एक एग्जाम्पल हमने बनाई है, for example a small company. अच्छा, small company से मुराद छोटी कंपनी नहीं है, बल्कि small company का मतलब है एक वो कंपनी जिसको small company के नाम से Income Tax Ordinance में पुकारा गया है और चार या पांच क्राइटेरिया गिवन है कि ये अगर क्राइटेरिया कंपनी मीट करती है तो small company है। For example one of the criterion कि जी उसके मुलाजमीन ढाई सौ से कम हो या ढाई सौ तक हों, ठीक है। इसी तरह और भी उसका टर्नओवर इतनी हो और कैपिटल इतना हो वगैरह वगैरह। तो हमने ये कहा है कि एक small company है जो पोल्ट्री फार्मिंग का बिजनेस कर रही है एंड सेल्स। अच्छा, small company से क्या होगा, डिवीजन टू में हमें पता चल जाएगा ट्वेंटी परसेंट रेट है small company के लिए, अदर कंपनी के लिए ट्वेंटी नाइन परसेंट होता है। तो small company is doing poultry farming business, poultry farming का बिजनेस करती है and sales for the tax year twenty twenty three were rupees hundred million. Sales उसने हंड्रेड मिलियन की की है टैक्स ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में, while cost of sales were rupees sixty million, और जो कॉस्ट ऑफ सेल्स थी वो सिक्सटी मिलियन थी, and operating expenses were twenty million, और ऑपरेटिंग खर्चे, सेलिंग का खर्चा, ऑफिस चलाने का खर्चा, एडमिनिस्ट्रेटिव खर्चा, एडवर्टीजमेंट का खर्चा, रेंट का खर्चा, वो बीस मिलियन था। Company also has prior year losses of two million, company के पास प्रायर ईयर के टैक्स लॉसेज भी मौजूद थे। कंपनी हैज़ ऑल्सो पेड ज़कात टू मिलियन। अब देखें इसकी कैसे वर्किंग कैसे होगी। अब ये NTR में जा रही है। देखें हेड ऑफ अकाउंट क्या है, हेड ऑफ इनकम। अच्छा, हेड ऑफ इनकम हमने कहाँ पढ़े थे, सेक्शन नंबर ग्यारह में हमने पढ़ चुके हैं, पांच हेड्स ऑफ इनकम होते हैं। तो ये कंपनी है, इसकी तो हेड इनकम फ्रॉम बिजनेस है, तो इसने हंड्रेड मिलियन की सेल्स की ठीक है। और उसके बाद 60 मिलियन की कॉस्ट ऑफ सेल्स थी, 20 मिलियन के ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस थे, तो 100 में से 60 एंड 20 माइनस किया तो हमारे पास 20 मिलियन का प्रॉफिट आया। 20 मिलियन के प्रॉफिट में से हमने ज़कात को 2 मिलियन ज़कात के माइनस कर दिए, 2 मिलियन प्रायर ईयर लॉसेस के माइनस कर दिए, तो टैक्सेबल इनकम हमारी 16 मिलियन आ गई, ठीक है। 16 मिलियन की टैक्सेबल इनकम पे मैंने 20% रेट लगा दिया, जो कि division 2 part 1 first schedule है में मौजूद है, और उसे हम कहते हैं normal rate applicable to tax payer. Tax payer company है और कंपनी भी small company है, तो 3.2 मिलियन का टैक्स लग गया। इसमें से अगर कंपनी ने कोई डोनेशन भी दी है तो उसको टैक्स क्रेडिट भी मिल जाएगा। हमने डेफिनेशन में पढ़ा कि टैक्स क्रेडिट से टैक्स भी रिड्यूस हो जाता है। तो टैक्स क्रेडिट कैसे वर्कआउट होता है? लेट्स से कंपनी ने 5 मिलियन की अगर डोनेशन दे दी है तो जो एप्लीकेबल रेट था 20% उसी को 5 मिलियन से मल्टीप्लाई कर दिया तो 1 मिलियन आया, तो 3.2 में से 1 मिलियन माइनस कर दिया। अब ये 2.2 मिलियन टैक्स अदा करना है। अच्छा, टैक्स एक्सपेंस कितना है? टैक्स एक्सपेंस 3.2 मिलियन था, लेकिन टैक्स क्रेडिट मिल गया, तो एक्चुअल टैक्स एक्सपेंस कितना है आपका? 2.2 मिलियन। अब इस 2.2 मिलियन को हम कहेंगे टैक्स चार्जेबल, लेकिन यहाँ तो टैक्स पेबल कहा है, इसलिए कह दिया क्योंकि हमारे पास कोई डिटेल नहीं है कि हमारे कोई एडवांस टैक्सेस कटे हुए हैं जो हम एडजस्ट करें। लेकिन अगर हमारे एडवांस टैक्सेस अवेलेबल होते तो हम कह देते भाई 2.2 मिलियन टैक्स चार्जेबल है, लेस कर देते हम विदहोल्डिंग इनकम टैक्सेस, मुख्तलिफ हेड्स में हमारे एडवांस टैक्सेस कट जाते हैं, such as electricity two two thirty five section में, टेलीफोन 236 सेक्शन में, इम्पोर्ट 148 सेक्शन में हम माइनस करते। अगर लेट्स से वो, वो एडवांस टैक्सेस 2 मिलियन के होते तो हम 0.2 मिलियन 20 लाख रुपए अदा कर देते, एडमिटेड tax liability हमारी आ जाती। तो ये है Normal Tax Regime। तो जब भी आपसे ये कहा जाए कि इस टैक्स पेयर की NTR की इनकम वर्कआउट कर लें तो ये कॉन्सेप्ट है, या ये कहा जाए कि tax payer has been driving N T, income subject to NTR, it इसका मतलब ये है कि उसका, उसकी net-income basis पे टैक्सेशन हो रही है। आइए इसके बाद, इस कॉन्सेप्ट के बाद हम सेकंड कॉन्सेप्ट पे जाते हैं जिसे हम कहते हैं minimum tax regime. So what is minimum tax regime? Where in a withholding tax provision it is provided that withholding tax deducted collected shall be minimum tax, for example in section 153 and in section 233. So ये सिर्फ एक रेफरेंस है, अभी ये नहीं बताया क्या होगा, ये, ये बताया गया है कि आप क्या करें, आप विदहोल्डिंग सेक्शन को रेफर करें। फॉर एग्जांपल आप सेक्शन नंबर 233 को रेफर करें 233 एक सेक्शन है जो विदहोल्डिंग सेक्शन है और कमीशन की पेमेंट पर टैक्स कितना विदहोल्ड होगा इसको डील करता है। तो आप उस सेक्शन में जाएंगे तो उस सेक्शन के आखिर में एक लाइन लिखी हुई होगी कि जो टैक्स इस सेक्शन में विदहेल्ड हुआ है वो स-, वो Minimum Tax है। विदहोल्डिंग सेक्शंस में जो टैक्स डिडक्ट होता है उसी विदहोल्डिंग सेक्शन के आखिर में ये लिखा होता है कि ये एडजस्टेबल टैक्स है, Minimum Tax है या फाइनल टैक्स है। तो वहीं से हमें पता चल जाता है कि भाई क्या रिजीम आएगी। अगर एडजस्टेबल है तो आपको NTR में जाना है, अगर वहाँ मिनिमम लिखा है तो आपको MTR जो अब हम पढ़ रहे हैं इसमें आना है, अगर लिखा है कि ये फाइनल टैक्स है तो आपको fbr में जाना है जो अभी हम आगे पढ़ेंगे। तो अब इन दो सेक्शंस में फॉर एग्जांपल 153 में अगर आप जाएं तो वहाँ लिखा है अगर सप्लाईज आप गुड सप्लाई कर रहे हैं other than a company which is doing manufacturing and listed company. अब लिस्टेड कंपनी चाहे वो ट्रेडिंग करे चाहे मैन्युफैक्चरिंग करे, उनका जो टैक्स कटेगा section 153 में वो तो एडजस्टेबल है, तो वो NTR में चले जाएंगे, तो उनकी टैक्स की वर्किंग NTR regime की तरह होगी। लेकिन अदर देन दैट को tax payer for example individual है, एओपी है या ट्रेडिंग कंपनी है, तो उसके लिए क्या होगा, 153 में डिडक्ट हुआ हुआ टैक्स मिनिमम होगा। सो पहली दो लाइनें जो ये लिखी हैं इस, इससे ये बताना है आपको कि आपको विदहोल्डिंग सेक्शन में जाकर देखना है कि क्या इस सेक्शन में जो टैक्स विदहेल्ड हुआ है क्या उसको Minimum Tax तो नहीं कहा गया, अगर कहा गया है तो अब क्या करना है, अब हम वो देखते हैं। So there will be a requirement to compute two figures and then compare both and the higher will be the final tax liability. अच्छा, ये फाइनल tax liability का मतलब fbr नहीं है, यानी फाइनल टैक्स रिजीम नहीं है। फाइनल का मतलब मतलब, अ, यानी एक्चुअल tax liability, ठीक है। अब ये कहा जा रहा है कि अगर ये चीज़ आपको समझ आ गई है कि आपके विदहोल्डिंग सेक्शन में आपकी कमीशन इनकम है और आपको ये मालूम है कि कमीशन पे जो टैक्स है वो Minimum Tax है, तो अब आपको दो काम कर, एक काम करना होगा। वो क्या काम करना होगा, आपको दो फिगर्स वर्कआउट करनी होंगी और उनको कंपेयर करना होगा। जो फिगर हायर साइड पे होगी वो आपका एक्चुअल टैक्स होगा। सो नंबर वन, आप tax liability under normal tax regime, तो आप एक काम ये करेंगे, आप NTR के तरीकाकार से जो हमने अभी सीखा अपने क्लाइंट का प्रॉफिट एंड लॉस बनाएं, net-income पर एप्लीकेबल रेट लगाकर एक टैक्स निकाल लीजिए। तो एक फिगर ये निकाल के एक तरफ लिख लें और दूसरा काम ये करें जो टैक्स विदहेल्ड हुआ है आपका वो लिख लें। इन दोनों में से देखें कौन सा हायर है, विच एवर इज हायर ये आपकी tax liability होगी और इसे हम कहते हैं MTR minimum tax regime. अब इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए हमने एक एग्जाम्पल बनाई है, अब हम इसको देखते हैं।
Okay, so a small company is small company इसलिए लिए ताकि 20% स्ट्रेट अवे रेट है, वर्किंग करना आसान हो जाए हमारे लिए। A small company is engaged in production and sale of poultry feed and its sales for the tax year 2023 were rupees 100 million while cost of sales were rupees 50 million and operating expenses were 20 million. So मतलब सेल 100 मिलियन की है, कॉस्ट ऑफ सेल्स 50 मिलियन और खर्चे वर्चे जो हैं 20 मिलियन के हैं। So all sales were made to withholding agents. Sales, ये अहम बात है, हम ये यहाँ पे कह रहे हैं कि जितनी भी सेल्स हैं वो विदहोल्डिंग एजेंट्स को हुई हैं और विदहोल्डिंग एजेंट्स ने 4% के हिसाब से 4 मिलियन टैक्स काट लिए section 153 में। क्योंकि टैक्स ईयर 2023 की बात है तो फाइलर कंपनी का 4% विदहोल्डिंग रेट था जो कि अब 5 है 2024 के लिए। आइए अब हम इसकी इलस्ट्रेशन, ये, ये आपको इनपुट डाटा मिल गया, अब हम MTR की वर्किंग करते हैं। देखें, दो सिचुएशन है, हमने दो प्रॉफिट एंड लॉस बनाए हैं। जो इनपुट डेटा भी हमने पढ़ा उसको सेकंड सिचुएशन में हम थोड़ा चेंज करेंगे। इस इनपुट डेटा के मुताबिक अब हम सॉल्व करते हैं। देखिए, income again head of income section 11 में कौन सा हेड ऑफ इनकम आएगा? इनकम फ्रॉम बिजनेस आएगा। ओके, तो corporate rate for small company 20%, ये कहाँ आता है? ये नॉर्मल एप्लीकेबल रेट है। ये नॉर्मल टैक्स रेट किसके लिए? कंपनी के लिए। कहाँ लिखा है? Division 2 part 1 first schedule में। ओके, एप्लीकेबल विदहोल्डिंग रेट क्या था? 153 में हमने बात कर ली, फाइलर कंपनी के लिए 4% है, तो ये कंपनी फाइलर है। ग्रॉस सेल्स 100 मिलियन थी, cost of sales 50 million, operating expenses 20 million, पचास में सौ में से 50 मिलियन और 20 मिलियन माइनस किया तो आपकी 30 मिलियन की टोटल इनकम आई। डिडक्टेबल अलाउंस कोई था नहीं तो हमने उसी को टैक्सेबल इनकम कह दिया, ठीक है। तो 30 मिलियन पे आपने इन जो टैक्सेबल इनकम पे रेट लगाया, 30 मिलियन आपकी टैक्सेबल इनकम है, इस पे आपने नॉर्मल रेट लगाया 20%। ये अभी तक वही काम हो रहा है जो हमने पीछे सीखा है NTR में। तो 6 मिलियन आपका NTR का टैक्स आ गया। तो हमने यही बात की थी, आपको दो फिगर्स निकालनी है। सबसे पहली फिगर आपने NTR की निकाल ली, नंबर 1। फिर ये कि आपका टैक्स कितना विदहेल्ड हुआ था, टैक्स आपका विदहेल्ड हुआ था 4 मिलियन, आपको क्वेश्चन में प्रोवाइडेड है, राइट। सो अब आप ये, अब आपने, हम अगेन हम रिकैप करते हैं। हमने ये देखा 153 में अगर कंपनी सप्लाईज कर रही है तो उसका टैक्स मिनिमम है, तो अब हम MTR में आ गए। अब हमें दो फिगर्स निकालनी है, एक नॉर्मल रेट NTR रिजीम के तहत वर्कआउट, नॉर्मल टैक्स रेट लगा के टैक्स वर्कआउट करना है, तो टैक्स एक्सपेंस आया 6 मिलियन का। और फिर ये चेक करना है कि withholding tax कितना विदहेल्ड हुआ है, वो हुआ है 4 मिलियन का, तो विच एवर इज हायर, तो 6 बड़ा है या 4 मिलियन बड़ा है, 6 मिलियन बड़ा है, तो हमारा टैक्स एक्सपेंस, टैक्स चार्जेबल क्या होगा, 6 मिलियन होगा। ठीक है। अच्छा, क्योंकि 4 मिलियन हम अदा कर चुके हैं, हमारे कस्टमर्स ने विदहेल्ड किया है, तो फिर छः, छः मिलियन में से 4 मिलियन जो विदहेल्ड हो चुका है माइनस कर दीजिए, तो रिटर्न के साथ हमें 2 मिलियन जमा कराना होगा। इसे हम कह देंगे tax payable with return of income. चलें, अब हम इसी सिनेरियो को थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं। यही प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है, लेकिन हमने सिर्फ यहाँ एक चेंज लिया है। देखें, कॉस्ट ऑफ सेल्स 50 मिलियन था, हमने इसको 70 मिलियन कर दिया। अब 100 में से 70 million cost of sales minus की, 20 मिलियन ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस माइनस की, तो हमारी टैक्सेबल इनकम 10 मिलियन आ गई। अगेन नॉर्मल टैक्स रेट्स लगाए तो 10 मिलियन पे 20% का रेट लगा तो 1 मिलियन का टैक्स आया। अब अगेन 1 मिलियन बड़ा है या जो टैक्स विदहेल्ड हुआ है वो बड़ा है, तो 1 मिलियन हमारा बड़ा है, तो गलत, 1 मिलियन बड़ा नहीं है, 4 मिलियन बड़ा है। देखें यहाँ पर बिल्कुल डिफरेंट सिचुएशन आई, यहाँ डिफरेंट थी, यहाँ NTR वाला टैक्स बड़ा था और जो विदहेल्ड हुआ था वो छोटा था, तो हमारा 6 मिलियन टैक्स वर्कआउट हो गया as a tax expense, tax chargeable. इस सिचुएशन में NTR से जो टैक्स वर्कआउट हुआ है वो कम है और जो टैक्स विदहेल्ड हुआ है वो ज़्यादा है, तो टैक्स एक्सपेंस कितना हुआ, 4 मिलियन हुआ। और क्या रिटर्न के साथ कुछ देना है? नहीं देना, क्योंकि 4 मिलियन विदहेल्ड हो गया था, तो 4 मिलियन में से 4 मिलियन माइनस कर देंगे, यानी 4 मिलियन। अच्छा, ये 4 मिलियन कैसे आया, देखें ये वाला, ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो। 1 मिलियन और 4 मिलियन, इन दोनों में से विच एवर इज हायर था वो हमने यहाँ लिख दिया 4 मिलियन। और ये नील कैसे आया, इस 4 मिलियन में से हमें क्वेश्चन में गिवन था कि 4 मिलियन पेड है हमारा, तो 4 में से 4 माइनस हुआ तो रिटर्न के साथ यहाँ नील जाएगा, जबकि यहाँ पर 2 मिलियन का टैक्स हमारा मजीद पे होगा। ठीक है, सो ये MTR का कॉन्सेप्ट है कि आपको दो फिगर्स वर्कआउट करके कंपैरिजन करना होता है। अब हम MTR के बारे में थोड़ी सी डिस्क्रिप्टिव, अ, डिस्क्रिप्शंस पढ़ लेते हैं। Under minimum tax regime tax already deducted at source, यानी जो फॉर एग्जांपल 153 में डिडक्ट हो गया आपके कस्टमर ने कर लिया, या 233 में आपको ब्रोकरेज कमीशन मिला उसमें डिडक्ट हो गया, so is treated as minimum tax which is then compared with liability under normal tax regime.
यही हमने बात की थी कि जो टैक्स आपका विदहेल्ड हुआ है उसको आप कंपेयर किससे करेंगे? Normal Tax Regime के तहत टैक्स वर्कआउट करके उस फिगर से कंपेयर करेंगे। In case liability under normal tax regime is greater than tax already deducted, the person is required to pay liability under normal tax regime. जाहिर है पहली सिचुएशन की बात हो रही है जहां पर 6 मिलियन ज़्यादा था, 4 मिलियन कम था, तो हमने कहा हमारा टैक्स एक्सपेंस 6 मिलियन है, 2 मिलियन हम रिटर्न के साथ जमा करा रहे हैं। In case tax already deducted is greater than liability under normal tax regime, then same is treated as final tax. यानी टैक्स एक्सपेंस जो आपका फिर ट्रीट होगा वही होगा जो आपका टैक्स विदहेल्ड हो गया। अब सेकंड सिचुएशन में आप ये नहीं कह सकते कि मेरा टैक्स एक्सपेंस तो 1 मिलियन आया है, 4 मिलियन का मेरा टैक्स विदहेल्ड हो गया, तो मुझे तो 3 मिलियन रिफंड क्लेम करूंगा मैं तो। हाँ, ये रिफंड कब क्लेम हो सकता है? उस वक्त हो सकता है कि अगर section 153 में ये चेंज आ जाए कि अगर स्मॉल ट्रेडिंग कंपनी है उसका जो टैक्स विदहेल्ड होगा वो एडजस्टेबल है, तो फिर क्या होगा? फिर ये होगा सेकंड सिनेरियो में आप गवर्नमेंट से 3 मिलियन वापस मांग रहे होंगे, लेकिन क्योंकि इस वक्त ऑर्डिनेंस में 153 में इस विद-, जो टैक्स विदहेल्ड हुआ है इसको मिनिमम कहा गया है, तो लिहाजा अब टैक्स तो आपका 1 मिलियन बनता है, लेकिन आपका टैक्स 4 मिलियन ट्रीट किया जाएगा, 1 मिलियन ट्रीट नहीं किया जाएगा। आप 3 मिलियन गवर्नमेंट से टैक्स नहीं मांगेंगे, बल्कि आपकी 4 मिलियन ही एक्चुअल tax liability मानी जाएगी। अच्छा, sum of incomes which are treated as या ट्रीटेड कह लें या taxed under minimum tax regime, minimum tax liability of person under the income tax ordinance are, ये एग्जांपल्स कुछ लिख दिए हैं कि section 153 में जो सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज है ये Minimum Tax Regime में आता है, अदर देन वो कंपनी जो मैन्युफैक्चरिंग हो या लिस्टेड कंपनी, चाहे वो ट्रेडिंग करे या मैन्युफैक्चरिंग करे। इसी तरह ब्रोकरेज एंड कमीशन कोई बिजनेस कर रहा है तो वो भी MTR में आएगा, क्योंकि 233 के अंदर ये बात लिखी है कि ये मिनिमम, ये Minimum Tax है जो डिडक्ट हुआ है। इसी तरह minimum tax under section 148 for commercial importer, अब 148 में जो आपका टैक्स कट जाता है तो आप इसको भी MTR में ही लेकर आएंगे, तो ये जो टैक्स कटा है ये मिनिमम, इसे कहा जाता है Minimum Tax, section 148 में लिखा है, तो लिहाजा आप इसको MTR में ही लेकर आएंगे, ठीक है। तो ये हमने कॉन्सेप्ट, अच्छा आगे fbr है तो अगली वीडियो में कवर कर लेंगे, या हमसे स्टॉप करते हैं अभी के लिए। तो हमने आज MTR देख लिया, Minimum Tax Regime, और NTR normal tax regime. अच्छा, Normal Tax Regime और Minimum Tax Regime में सिमिलैरिटी क्या है कि MTR एक एक्सटेंडेड फॉर्म है Normal Tax Regime की। सो, होता यह है कि आप MTR में अगर आ गए, क्यों आ गए? क्योंकि विदहोल्डिंग सेक्शन में deducted टैक्स को मिनिमम कहा गया है, तो आपको NTR वर्कआउट करना है और deducted टैक्स से कंपेयर करना है, विच एवर इज हायर आपका टैक्स होगा। सो, ये Normal Tax Regime और Minimum Tax Regime का कॉन्सेप्ट है। इस पर हम ऑलरेडी प्रैक्टिस क्वेश्चन अपने यूट्यूब चैनल पे डाल चुके हैं, प्रैक्टिस क्वेश्चन नंबर 3, 4, 5, 6, तो वहाँ से मज़ीद इस कॉन्सेप्ट को आप बेहतर कर सकते हैं।